हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल में Be The Thinker में। सो, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। Be The Thinker में आप पढ़ रहे थे Gravitation में, क्लास नाइन्थ का Gravitation, और इसमें हम लोग एपिसोड टू नहीं, आज है एपिसोड थ्री। तो गाइस स्टार्ट करते हैं। आज जो हम लोग बात करने जा रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट बात है, तो देख लीजिए रिलेशन की बात कर रहे हैं हम लोग स्मॉल जी और कैपिटल जी में, ठीक है। तो स्मॉल जी जो आपका होता है acceleration ड्यू टू ग्रेविटी, और कैपिटल जी जो कि होता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, उसके बीच में क्या रिलेशन होता है ये हम लोग पूरा प्रूफ करने जा रहे हैं, ठीक है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट इसलिए लिखा है क्योंकि ये पूछा जाता है, ठीक। डायरेक्ट तीन नंबर या चार नंबर का क्वेश्चन बनता है इससे, ठीक है। इसके बेस पे अगर पाँच नंबर क्वेश्चन बनाना है, ठीक है, तो भी बनाया जा सकता है कि ये पूरा पहले आपसे फॉर्मूला डेराइव करा लेंगे, उसके बाद दो नंबर क्वेश्चन दे सकते हैं, ठीक है। तो तीन नंबर का क्वेश्चन है, ओके। तो स्टार्ट करते हैं, आइए। आपको जैसा कि पता है कि जो आपका F is equal to M A होता है, ठीक, वो एक्सेलरेशन की वजह से कोई mass अगर मूव कर रहा है, ठीक, तो उस पर लगने वाला फोर्स होता है। That means force on an object due to gravity, फिर क्या हो जाएगा, acceleration ड्यू टू ग्रेविटी कहेंगे ना उसे। ग्रेविटी को तो बताया था कि acceleration ड्यू टू ग्रेविटी कहते हैं, लास्ट लेक्चर में बताया था। हम्म, अब देखिए, अगर एक्सेलरेशन यहाँ पे नॉर्मल है, ठीक, और यहाँ पे आपका है acceleration ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक, तो इसे ये इंटरचेंज कर देगा, तो यहाँ पे ए की जगह आ जाएगा स्मॉल जी, क्या आ जाएगा, ए की जगह स्मॉल जी आ जाएगा। For gravity of any planet, किसी भी प्लेनेट की ग्रेविटी के अकॉर्डिंग ये वैल्यू चेंज हो जाती है, याद रखना। हम्म, अच्छा, तो इसे मैंने इसे पर्टिकुलर एक इक्वेशन नंबर दे दी, देखो इक्वेशन वन दे दिया। हम्म, अब आगे चलते हैं। अब आपको पता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट से हम लोग क्या जानते हैं, देखते हैं। According to the universal law of gravitation, force between object of mass m and the earth, मतलब कि एक mass, मतलब एक, एक mass मतलब ये मैं बात कर रहा हूँ, ऑब्जेक्ट आपने लिया, देखो ये ऑब्जेक्ट है, हाँ, ये इस तरीके से नीचे मूव कर रहा है, तो इस पे फोर्स कौन सा लगा, ये वाला। अब यही जो फोर्स है इसे हम ऐसे भी तो रिप्रेजेंट करते हैं कि भाई ये अर्थ थी इतनी बड़ी सी, ठीक है, यहाँ पे बन नहीं पा रहा पूरा, ठीक, तो ये अर्थ बहुत बड़ी सी थी, ठीक, वो अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही इसे, हम्म, तो भाई उसके लिए भी तो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वजह से जो आपका फोर्स लग रहा है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation की वजह से जो फोर्स लग रहा है एक्चुअली, ठीक, तो वहां पे फोर्स वही लगेगा ना। तो देखो भाई क्या होता था, कैपिटल जी एम जो मैंने लिया है उस प्लेनेट का mass ले लिया है, फिर अर्थ का, इस केस में अर्थ का है, हम्म, ये अर्थ, यह है ऑब्जेक्ट, ठीक। तो ऑब्जेक्ट जब नीचे मूव कर रहा है तो ग्रेविटेशनल फोर्स यहाँ पे लग गया, वो लगा दिया फॉर्मूला। यहाँ पे लगाया capital G, M, capital M किसका है, यहाँ पे देखो दे रखा है mass ऑफ the earth, यहाँ पे क्योंकि अर्थ की बात है, एम तो ऑब्जेक्ट का ही mass है, हम्म। और ये जो डिस्टेंस है, ये जो हमने दी है, ठीक, ये एक्चुअली यहाँ से यहाँ तक की होगी, अर्थ के सेंटर तक, ठीक। तो ये, ये बहुत कम होगी, ये काफी ज्यादा होगी, क्योंकि अर्थ की जो रेडियस होती है वो 6400 किलोमीटर होती है, ठीक। ये अगर 2-4 किलोमीटर हुई तो इसके सामने नेग्लिजिबल हुई, हम्म, खैर वो अभी आगे बात करेंगे। तो अभी मैंने उसे, उस डिस्टेंस को मैंने ले लिया डी, स्मॉल डी, ठीक है। अब दोनों जो फोर्सेज हैं वो इक्वल हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2, ये है इक्वेशन 2, ठीक, इन दोनों को इक्वल कर देंगे भाई। फोर्स की जगह इस वाले फोर्स की जगह इस वाले फोर्स की वैल्यू रख देंगे। तो यहाँ पे M G is equal to capital G M small M D square हो जाएगा। अब देखो कॉमन क्या है दोनों तरफ, दोनों तरफ कॉमन है स्मॉल एम यानी ऑब्जेक्ट का mass. तो ऑब्जेक्ट का mass जब दोनों तरफ है तो हट जाएगा, कट जाएगा, ठीक है। तो स्मॉल जी की वैल्यू क्या आ गई, capital G mass of the earth upon distance between the object and the earth, ठीक, उसका स्क्वायर। अब यहाँ पे बात करते हैं कि भाई मैंने आपको जैसा बताया कि 6400 किलोमीटर होती है रेडियस ऑफ अर्थ, तो यहाँ पे देखो ये आपकी अर्थ है, हाँ, यहाँ कहीं पे आपको ऑब्जेक्ट है, ये डिस्टेंस कितनी होगी कंपेरेटिव टू दिस, या फिर इंसान यहीं पे खड़ा है, ऑब्जेक्ट यहीं पे है, यहाँ से ये 1 किलोमीटर है, तो क्या ये इसके सामने बहुत ज़्यादा वैल्यू है? अगर ये 4 मीटर है, ठीक, और ये 1 सेंटीमीटर, तो क्या हम 1 सेंटीमीटर निगलेक्ट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, बहुत कम वैल्यू है। हम्म, तो इसकी जगह आप पूरा पूरा ले सकते हो कि रेडियस ऑफ अर्थ। तो आपका जो स्मॉल जी और कैपिटल जी में रिलेशन निकल के आया वो क्या होता है, अर्थ की रेडियस और अर्थ के mass के रिस्पेक्ट में होता है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट के mass से कोई रिलेशन नहीं है, याद रखना। तो small G is equal to capital G mass of the planet upon radius of the planet का स्क्वायर। क्लियर? यहाँ पे क्लियर मैं बता दूं, ठीक है, स्मॉल एम नहीं है, ठीक, इस फॉर्मूले में स्मॉल एम नहीं है, तो अगर कोई पूछे आपसे कि स्मॉल जी यानी जो ग्रेविटी वाला जो एक्सेलरेशन है, acceleration due to gravity, क्या वो डिपेंड करता है किस पे, mass ऑफ the object पे जो गिर रहा है? जी नहीं, वो सिर्फ डिपेंड करता है प्लेनेट की रेडियस और प्लेनेट के mass पे। क्लियर है? तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बात कर लेते हैं। देखिए अगर आप अर्थ को देखें तो अर्थ का जो शेप है वो जियोइड कहलाता है।
अर्थ का शेप स्फेयर नहीं है, कंप्लीट स्फेयर नहीं है, ठीक। तो अर्थ का शेप है कहीं पे ज़्यादा है, रेडियस उसकी कहीं पे कम है। हम्म, तो अर्थ का शेप कुछ इस टाइप से, ठीक। जियोइड शेप का मतलब होता है कि अर्थ जैसा, ओके। तो अर्थ का शेप अर्थ जैसा ही है, उसका स्पेसिफिक नाम ही रखा गया जियोइड शेप। खैर वो तो ज्योग्राफी की बात है। आगे देखिए, यहाँ पे क्या है, परफेक्ट स्फेयर नहीं है, यानी पूरी तरीके से गोला नहीं है। जब गोला नहीं है तो अर्थ की जो रेडियस है, देखो यहाँ पे रेडियस है ज़्यादा, ये रेडियस है ये ज़्यादा है, और ये रेडियस है कम, तो पोल्स पे उसकी रेडियस है कम और अर्थ की रेडियस है इक्वेटर पे ज़्यादा। तो क्या होगा, radius of pole is less than radius of equator. तो इसकी वजह से जो जी की, स्मॉल जी की वैल्यू है वो पोल पे ज़्यादा हो जाएगी और इक्वेटर पे कम हो जाएगी। अब आप पूछो कैसे, देखो स्मॉल जी का आपका जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, capital G M one upon R square. तो यहाँ पे mass पे कोई इफेक्ट आ रहा है इस कंडीशन में, कोई चेंज नहीं, कैपिटल जी तो कांस्टेंट ही होता है, तो ये दोनों होगा कांस्टेंट, भाड़ में जाने दो, ठीक। यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी में देखो तो स्मॉल जी किस पे डिपेंड कर रहा है, आर के स्क्वायर पे, वन अपॉन में। तो जितना ज़्यादा, जितना ज़्यादा वैल्यू होगी आर की, ठीक, उतना कम हो जाएगा आपका स्मॉल जी, और जितनी कम वैल्यू होगी उसमें ज़्यादा हो जाएगा स्मॉल जी। हम्म, तो देखो पोल्स पे कम थी, जब पोल्स पे कम है तो ग्रेविटी पोल्स पे ज़्यादा होती है। याद रखना, पूछा जाता है कि क्या कहते हैं हम लोग भार मतलब weight हम लोगों को ज़्यादा क्यों लगता है पोल्स पे, ठीक है, और इक्वेटर पे कम क्यों लगता है, ठीक। तो कंपैरेटिवली उसकी वैल्यू वहाँ पे, यहाँ पे ज़्यादा होती है पोल्स पे और इक्वेटर पे कम होती है। क्लियर? अच्छा जी, अब मैक्सिमम केसेस में हम लोग क्या लेते हैं, मैक्सिमम कैलकुलेशन में हम लोग जी को कांस्टेंट लेते हैं, जो कि आपका आता है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अगला जो है वो यही है कि भैया ये कैसे आया, अर्थ के ग्रेविटी की वैल्यू इतनी कैसे आई, acceleration ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू इतनी कैसे आई। देखो calculation of small g value, okay, formula ये होता है capital G M upon R square, ठीक है, mass ऑफ अर्थ है, कैपिटल जी की वैल्यू रख दो, रेडियस ऑफ अर्थ है उसका स्क्वायर कर दो। चलो कैपिटल जी की वैल्यू क्या होती है, 6.7, 6.67 होता है, तो हमने उसे 6.7 ले लिया, ten raised power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। हम्म, यहाँ देखो mass क्या होता है, six into ten raised power twenty seven K G kilogram. Hmm, radius क्या होती है, 6.4 बताया था, 6400, ठीक है, मीटर, तो 6.4 इंटू टेन रेस्ट पावर 6 मीटर, ठीक भाई। अब देखो ये रेडियस है, तो रेडियस का स्क्वायर जो होगा यहाँ पे कुछ वैल्यू आएगी, वो छोड़ो। अभी देखो जब ये है पावर तो टेन रेस्ट पावर सिक्स का स्क्वायर, तो ये भाई ये इन दोनों मल्टीप्लाई हो जाएगा, सिक्स इंटू टू, तो टेन रेस्ट पावर ट्वेल्व आ जाएगा। तो टेन रेस्ट पावर ट्वेल्व आएगा तो टेन रेस्ट पावर ट्वेल्व आ जाएगा और मीटर का स्क्वायर हो जाएगा मीटर स्क्वायर। वैल्यू पुट कर दी सारी हमने। हम्म, जी की जगह six point seven into ten raised power minus eleven, newton metre square पर के जी स्क्वायर रख दिया। मी जो आपका एम था mass, Earth का mass, वो क्या है six into ten raised power twenty four K G रख दी वैल्यू। रेडियस क्या थी six point four into six point four, वैसे लिखा रहने दिया, into ten raised power twelve, भाई यहाँ पे निकाला ना टेन रेस्ट पावर ट्वेल्व, ठीक, तो ट्वेल्व रख दिया और मीटर स्क्वायर रख दिया, ठीक। अब पहले काटम काट कर लेते हैं। देखो मैंने मीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर कैंसिल कर दिया, ठीक, एक केजी से एक केजी कैंसिल कर दिया, ठीक। चलो तो यहाँ पे क्या बचा, एक न्यूटन बचा, एक केजी बचा, तो न्यूटन पर केजी बचा, ठीक है। अब देखो मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने ये जो टेन रेस्ट पावर ट्वेल्व है ये नीचे है प्लस का है, ऊपर जाके माइनस का हो जाएगा। पता होगा वन अपॉन एक्स जो होता है वो एक्स की पावर माइनस वन हो जाती है ऊपर जाके, ठीक, इनवर्स फंक्शन बोलते हैं इसे, ठीक। तो वन अपॉन एक्स, एक्स की पावर माइनस वन हो जाता है। तो भाई यहाँ पे जो भी वैल्यू थी उसकी पावर माइनस हो गई। तो देखो यहाँ पे टेन रेस्ट पावर ट्वेंटी फोर भी बचा है ना, उसमें से माइनस क्या करेंगे, माइनस इलेवन करेंगे और माइनस ट्वेल्व करेंगे। तो देखो twenty four minus eleven minus twelve लिखा, तो आपको पता है ये बन गया ट्वेंटी थ्री, और ट्वेंटी थ्री माइनस करोगे ट्वेंटी फोर में से तो टेन की पावर वन बचेगा, यानी टेन बचेगा। तो यहाँ पे सिर्फ एक टेन बचता है, हम्म, तो वो टेन मल्टीप्लाई होगा आगे। अच्छा, तो ये हमें पता चल गया और टेन आ गया, ये हमें पता चल गया। अब वैल्यू देखो कैसे आई, सिक्स पॉइंट फोर है वो सिक्स पॉइंट सेवन से कुछ कम है ना, तो जब इसे कट करेंगे तो वन पॉइंट समथिंग जाएगा, तो मैं वन पॉइंट समथिंग ले लिया। अच्छा, अब ये सिक्स है, six point four, six point four six से वन पॉइंट में जाएगा, जब कट करेंगे तो ये भी वन पॉइंट समथिंग जाएगा, लेकिन सिक्स पॉइंट सेवन ज़्यादा था ना, सिक्स पॉइंट सेवन ज़्यादा था सिक्स पॉइंट किससे, फोर से, ठीक। तो जब यहाँ पे आपने वैल्यू कट की तो यहाँ पे पॉइंट नाइन एट करीब आता है। कुल मिला के जब आप इसे वैल्यू कट करोगे तो पॉइंट नाइन एट के अप्रॉक्स आएगा, ठीक। जब पॉइंट नाइन एट आएगा उसकी टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन पॉइंट एट आ जाएगा। और रही बात ये न्यूटन जो आपका होता है ना, यहाँ से देखो फोर्स आप न्यूटन में प्रेजेंट करते हो, फोर्स का होता है mass इंटू acceleration, mass का क्या रखोगे केजी, acceleration का होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो भाई आपने जब ये metre per second square into KG रखा तो KG into metre per second square और वन अपॉन केजी यहाँ चल रहा था तो केजी केजी कैंसिल हो गया, ठीक। तो nine point eight metre per second square value आ गई स्मॉल जी की। देखिए ओके, आपने जो पढ़ा होगा Equation of motion, ठीक है, मोशन चैप्टर में, तो उसमें कुछ चेंजेस आ जाते हैं जब हम, जब हम अकॉर्डिंग टू ग्रेविटी बात करते हैं। That means आपने नॉर्मल जो आपने मोशन पढ़ी थी वो आपने हॉरिजॉन्टल पढ़ी थी। But if the condition is, क्या कंडीशन है कि भैया ऑब्जेक्ट ऐसे करके आ रहा है ऊपर से नीचे या फिर नीचे से ऊपर जा रहा है, तब क्या चीज़ें चेंज हो जाएंगी, तो देखते हैं। हम्म, तो equation of motion changes if moving object is in vertical motion, ठीक भाई, कि वो ऊपर से नीचे मूव कर रहा है, तो equation of motion changes होती हैं, चेंज होती हैं, तो क्या चेंज होता है, कैसे होता है, देखिए। स्टार्टिंग वेलोसिटी अगर यहां से ऊपर फेंका जाए चाहे यहां से नीचे फेंका जाए, ठीक, तो देखते हैं अगर मैं यहां से बात कर लूं कि यहां से मैंने छोड़ा, ठीक, तो, तो आपका इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, ठीक, और ये जाके अगर यहां पे रुक गया तो फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। समझते रहे ना, यहाँ पे जो बातें बताता जा रहा हूँ, क्योंकि ये मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ अभी, तो इसलिए जो बातें बता रहा हूँ बहुत अच्छे से ध्यान में रखना, क्योंकि ये आपके न्यूमेरिकल सॉल्व करने में आपको बहुत हेल्प करेगी, ठीक, याद रखो। अगर कोई ऑब्जेक्ट ऊपर से छोड़ा गया, ड्रॉप किया गया, फोर्सली नहीं फेंका गया, ड्रॉप किया गया, ठीक, वर्टिकली downward मूव कर रहा है, तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो गई। या फिर कहा जाए कि जाके स्टॉप हो गया, गया और रुक गया, ठीक, जब उसने बोल दिया कि रुक गया and stopped, that means final velocity zero हो गई। हम्म, अच्छा जी, अब इसने जितने डिस्टेंस ट्रैवल की वो इसकी यहाँ पे डिस्टेंस एस नहीं कहलाएगी, स्मॉल एस जो होता था वहाँ पे, यहाँ पे हाइट कहलाएगी, कितनी उसने हाइट चली, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे ए की जगह जी आ जाएगा, एस की जगह एच आ जाएगा, क्लियर। अब देख लो एक और केस होता है। अच्छा, अगर मैं यहां से ऊपर के लिए फेंकता हूं, हाइट तो ऊपर भी लेगी ना, हाइट जब ऊपर भी लेगी तो भाई यहां से मैंने किसी वेलोसिटी से फेंका होगा तो यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी कुछ वैल्यू होगी, यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, ऊपर जाके रुकेगा, गारंटी, यहाँ पे नीचे बोलेगा तब रुकेगा, ऊपर तो है कि गारंटी कि रुकेगा, तो फाइनल वेलोसिटी उसमें जीरो हो जाएगी। तो ऊपर फेंकने में फाइनल वेलोसिटी मैक्सिमम जीरो ही ली जाती है, जब तक वो ना कहे कि नहीं उससे पहले बता दो, लाइक टकराने से एक सेकंड पहले, दो सेकंड पहले, इस टाइप से अगर न्यूमेरिकल है तो ठीक, तो ऊपर जाके फाइनल वेलोसिटी जीरो ही होगी, क्योंकि ऊपर आप नीचे से फेंकते हो, ये आपने फेंका, ऊपर गया तो रुका ना, ऊपर गया तो रुका एक बार, जब रुका उसके बाद नीचे आया, तो जब रुका मीन्स फाइनल वेलोसिटी उसकी जीरो हो गई। इनिशियल वेलोसिटी मैंने कुछ दी तो इनिशियल वेलोसिटी अगर जीरो है तो मैक्सिमम कंडीशन की वो नीचे है, नीचे के लिए आ रहा है, ठीक, और इनिशियल वेलोसिटी अगर कुछ है तो उम्मीद करो कि वो ऊपर के लिए फेंका जा रहा है, ठीक। चलो देखते हैं। फर्स्ट equation of motion होती थी v is equal to u plus A T. यहाँ पे क्या है, v वही है, u वही है, a और t time वही लगेगा, लेकिन a की बात करें वही नहीं, वही नहीं लगेगा, मतलब यह है कि वैल्यू आएंगी, लेकिन यहाँ a और g में बस चेंज हो गया। हम्म। जब जब बात होगी नीचे जाने की, जब जब बात होगी नीचे जाने की तो g की वैल्यू डाउन साइड के लिए है पॉजिटिव, ठीक। तो g पॉजिटिव है डाउन साइड के लिए और g निगेटिव है अप साइड के लिए, अगर ऊपर फेंका जा रहा है। क्यों? क्योंकि ग्रेविटी की वजह से वो नीचे आ रहा है तो तो यहाँ पॉजिटिव वैल्यू है कि हाँ भाई वो खींच रहा है, ग्रेविटी ही खींच रही है। लेकिन ऊपर जा रहा है तो ग्रेविटी के अगेंस्ट में वर्क कर रहा है, ठीक है। तो अगेंस्ट में उसे काम करना पड़ा, दैट मीन्स वहां पे ग्रेविटी की वैल्यू माइनस मिलेंगे। क्लियर? तो देखो यहाँ पे लिखा है v is equal to u plus g t, plus आया है दैट मीन्स वो डाउन साइड की है। V is equal to u minus g t होगा जब अप साइड जा रहा है मोशन है, ठीक। तो भाई देख लो s is equal to u t plus half a t square में s की जगह यहाँ पे क्या आ गया, h आ गया क्योंकि हाइट गेन करेगा। A की जगह क्या आ गया, g आ गया। प्लस अगर है तो डाउन साइड है, माइनस अगर है तो अप साइड है। नेक्स्ट देख लो थर्ड वाली v square equal to u square plus two s, क्या होता है कि भाई v और u तो वही है, a की वैल्यू और s की वैल्यू चेंज हो जाएगी, टू जी एच आ जाएगा, प्लस लगा के तो डाउन है, अप के लिए आएगा तो माइनस टू जी एच आ जाएगा। ट्राई करना, ठीक है, नहीं तो सबके एक साथ करा दूंगा। हम्म, न्यूमेरिकल्स बताया था कि mass और weight में क्या डिफरेंस होता है वो बात करेंगे। हम्म, तो देखो भाई, mass जो होता है किसी भी ऑब्जेक्ट का हमेशा कांस्टेंट होता है, किसी भी प्लेस पे चले जाओ वो चेंज नहीं होगा। mass, mass, mass को स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। तो mass कांस्टेंट होता है, कभी चेंज नहीं होता है, never changes from place to place. Clear? पहली बात। दूसरी है कि weight जो होता है, एक्चुअली weight जो होता है वो आपका होता है फोर्स। weight जो होता है वो फोर्स होता है। तो फोर्स आपको पता है W, F is equal to M A होता है, ठीक। तो यहाँ पे फोर्स को हम लोग W लिख रहे हैं weight, तो यहाँ पे M into जी। ग्रेविटी की वजह से जो mass पे लग रहा है ग्रेविटी, उसकी वजह से आपका weight निकलता है, ठीक। तो ये होता है आपका weight. weight अगर आपसे कोई पूछे एग्जैक्ट, ठीक है, तो आप weight ऐसा बताओगे कि जो आप एक्चुअल में weight जो आप निकालते हो ना वैल्यू, ठीक, वो वैल्यू ये आती है, हम्म, कि ग्रेविटी भी उसमें एडिशनल है। अगर आप अपने जो भी आपका weight हो पचास साठ, ठीक है, चालीस, जो भी हो, ठीक, आप उसमें डिवाइड कर दो जी से, नाइन पॉइंट एट से, आपको वैल्यू आ जाएगी आपका कितना mass है, ठीक। तो देखो W is equal to M G, ये डिपेंड करता है डिफरेंट वैल्यूज ऑफ जी पर। भाई मैंने आपको बताया था अर्थ ऐसी है, ठीक, तो पोल पे आपकी जी की वैल्यू हो जाती है ज्यादा पोल्स पे, ठीक है, जब ज्यादा हो जाती है तो वहां पे weight क्या हो जाएगा, जी की वैल्यू ज्यादा हो गई तो वहां पे weight हो जाएगी ज्यादा, ठीक, और जी की वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी कम इक्वेटर पे, तो वहां पे आपकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कम, ठीक। तो यहाँ पे हो गई ज्यादा, वहां पे हो गई कम, क्लियर। तो भाई depends upon the different values of G, planet to planet भी तो चेंज करता है ना। देखो यहाँ पे एग्जांपल दिया है, मून पे जो स्मॉल जी की वैल्यू है वो है one upon six of the value of G on earth, मतलब acceleration due to gravity one upon six है मून का कंपेरेटिव टू अर्थ। अर्थ का जो 9.8 है, हम्म, यह है 9.8, इसे आप 6 से डिवाइड कर दो, जो भी वैल्यू आएगी उतना है वैल्यू है Gravitation वहां का मून का, ठीक है। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है जो मून का वो है 9.8 अपॉन 6, क्लियर। तो उसी हिसाब से आपका weight ऑन मून कितना हो जाएगा, one upon six of the weight of the earth. आपका यहाँ पे सपोज करो कितना है, 60 के जी है, ठीक, या 120 के जी है, या 90 के जी है, ठीक। तो उस हिसाब से आप वन अपॉन सिक्स से डिवाइड कर लो, ठीक, आपको वैल्यू आ जाएगी कि वहां पे आपका weight कितना हो जाएगा। weight बोल रहा हूं इस बार, ठीक, याद रखना, क्योंकि जी पे डिपेंड करना है ना weight, ठीक, mass तो कांस्टेंट है, क्लियर। तो mass और weight में ये डिफरेंस है। हाँ, तो एसआई यूनिट देख लेते हैं जरा। एसआई यूनिट mass की क्या होती है, किलोग्राम होती है, और एसआई यूनिट weight की क्या होती है, weight क्योंकि बताया था ना, W is equal to M G, तो एम जी क्या है, एम ए की तरीके से है ना, तो ये न्यूटन होगी, ठीक। अच्छा जी, अब जब देखते हैं weight, जो मैंने आपसे बात नहीं की थी कि क्या कहते हैं, weight of, uh, a person on moon comparative to the weight on the earth, ठीक। तो ये देखो weight on moon is equal to one six of the weight of the earth है, ठीक। कैसे आया एक बार देख लेते हैं, क्योंकि ये चीज पूछी जाती इसलिए मैं बता रहा हूँ। हाँ, तो ये कोई फर्जी नहीं है जो आपको लगे। mass जो है मून का, एम लिखा है तो मून है, कितना है seven point three six into ten raised power minus twenty two K G. Radius कितनी है मून की, one point seven four into ten raised power six metre. Earth की आपको पता ही है क्या होती है, 6400 ये होता है, ठीक है, और ये कितना होता है, ये होता है six into ten raised power twenty six, six मतलब एवरेज, अ, ट्वेंटी सिक्स का ट्वेंटी फोर के जी, ये फाइव पॉइंट नाइन एट एग्जैक्ट होता है वैसे, खैर वो जब आएगा बताऊंगा। तो weight या फिर फोर्स मून पर कितना लग रहा है, gravitational force, G M M into M, किसी ऑब्जेक्ट के कंपेरेटिव ही हुआ ना, ठीक, आर एम स्क्वायर, क्लियर। अच्छा जी, यहाँ पे अर्थ पे कितना है, अर्थ पे इतना है, देख लो, capital G mass of earth, radius of earth square, mass of the object. अब क्या हम weight ऑन मून को weight ऑफ अर्थ से डिवाइड कर दें? कर दो भाई, तो इक्वेशन 1 को इक्वेशन 2 से डिवाइड कर दो, तो W M upon W E देखो, ठीक, इज इक्वल टू पूरी ये वैल्यू लिख लो, capital G M M M upon R M square, divide पूरा कंप्लीट लगाया, capital G M E into M, R E square. Common जो है काट दो, capital G capital G cancel, small M small M object का mass खत्म। अब यहाँ पे क्या बचा, देखो यहाँ पे क्या बचा, W M upon W E, ठीक, कैपिटल एम बचा एक तो, किसका, मून का, ठीक, अपॉन में रेडियस ऑफ मून बची, हाँ, और रेडियस ऑफ अर्थ जो थी, क्योंकि आपको पता है x upon y upon A upon B हो, सॉरी डी ले लो, तो ये ऊपर चला जाता है और ये यहाँ पे मल्टीप्लाई होता है। तो देखो भाई डी ऊपर चला गया, मतलब नीचे वाली चीज ऊपर चली गई, तो R E square upon mass of earth, ठीक। वैल्यूज लगा दो, वैल्यूज आपने लगाई mass of moon 7.36 ten power twenty two K G, radius of earth 6.4 ten power six, six point four ten power six, metre square लिख दिया, इसलिए मीटर मीटर अलग अलग जगह नहीं लिखा, एक साथ लिख दिया। यहाँ पे लिख दिया भाई weight, सॉरी weight करें, mass of the earth 6 होता है तो 5.98 था एक्चुअली, वहां से आया था, टेन पावर ट्वेंटी फोर होता है K G into radius of moon 1.74 into ten power six, one point seven four into ten power six metre square. देखो सारी की सारी यूनिट कैंसिल हो जाएगी, KG KG metre square metre square, hmm, ten power six, ten power six cancel, ten power six, ten power six cancel. ये 24 है, वो 22 है, तो नीचे, नीचे 100 बचेगा। तो इसकी और इन तीनों की मल्टीप्लाई कर लो, मतलब क्या कर लो, 7.36 इंटू 6.4 इंटू 6.4, ये जो भी आया, अब इसे डिवाइड कर दो किससे, 5.98, 1.74, इसे मल्टीप्लाई कर दो 5.98 इंटू 1.74 इंटू 1.74। मानो देखो ये आपकी लगभग 6 की वैल्यू जा रही है, ये देखो ये लगभग 6 आ रहा है, तो क्या करना, इसे रोक के इसकी पूरी मल्टीप्लाई करो, ठीक, और क्या कहते हैं इसे, इस वैल्यू को, ठीक, एक बार काट दो। मुझे उम्मीद है ये पूरा पूरा आपका लगभग लगभग में कट जाएगा, क्योंकि ये वन अपॉइंट सिक्स में आ जाएगा, ये 6 है ना, 5.98 को हम लगभग लगभग 6 लिख सकते हैं, तो वन पॉइंट, अ, मतलब वन अपॉन सिक्स में ये वैल्यू आपको लगभग लगभग दिख रही है, हम्म, और नीचे में आपका 100 भी है, ठीक। तो ये पूरा पूरा अगर आप मिला के एक बार करोगे तो देखना ये चीज़ लगभग लगभग कट जाएगी और इतनी वैल्यू आ जाएगी, ठीक। इसे ट्राई करके देखना, ठीक है। इसके बाद थ्रस्ट प्रेशर भी बहुत बचा है, ठीक, और मैं सोच रहा हूँ कि इसके सारे न्यूमेरिकल्स एक लेक्चर में डाल दूंगा सारे, हम्म, तो इसके जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं एनसीईआरटी में जितने दिए हैं एग्जाम्पल वाले, ठीक, जिससे आपको एक बेसिक अप्रोच आपको क्लियर हो जाए, ठीक, वो सारे एक साथ डाल दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा, तो Like कर दीजिएगा, Share तो एटलीस्ट कर ही दीजिएगा, कमेंट में पूछिए आपको क्या दिक्कत आ रही है, आप कुछ कमेंट करिए, ठीक है, जो आपको जानना हो। और कैरियर काउंसलिंग भी ला रहा हूँ आपके लिए, तो आप डाल सकते हो कि आपको कौन सा कैरियर अच्छा लगता है उसके बारे में आपको बता सकता हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much.